हेलो एवरीवन, मैं जीत कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का kgs ias के इस प्लेटफॉर्म पर। I am audible guys? क्या मेरी आवाज़ आ रही है सबको? एक बार चैट लगा दीजिए, क्या मेरी आवाज़ आ रही है सबको? यस, कैसे हैं आप सभी? एक बार चैट आ जाए एंड then उसके बाद क्लास को हम शुरू करते हैं। तो I hope सभी बढ़िया होंगे और जो भी रिवीजन है आपका डेली बेसिस पर वो चल रहा होगा सबका। <clears throat> तो क्या चैट इनेबल हो गई है या क्या समस्या है? इनेबल है, डिसेबल है, क्या है भाई? एक बार चेक करें टेक्निकल टीम, क्योंकि मेरे जो प्यारे विद्यार्थी हैं उनकी चैट मैं देख नहीं पा रहा हूँ, है ना। तो चैट जरा आपकी देख नहीं पा रहा हूँ मैं, जस्ट एक से दो मिनट दीजिए और फिर उसके बाद हम क्लास को शुरू करेंगे। वैसे सभी आप गुड इवनिंग और प्रणाम सर और ये सब चीज़ें लिख रहे होंगे, किसी को कोई डाउट होगा वो लिख रहा होगा। टेक्निकल टीम जरा देख ले, देख ले कि भाई क्या इशू है, चैट जरा दिखाई नहीं दे रही है। तो ये देख रहे हैं बच्चे, यस। <clears throat> चलिए, तो ओवरऑल हम डिस्कस करेंगे जो भी बेसिकली आज न्यूज़ में आर्टिकल्स हमारे रहे हैं। तो ओवरऑल अगर देखें तो आज के द हिंदू में हमें चार चीज़ें ऐसी हैं जो हमें कवर करनी है। जैसे द हिंदू के फ्रंट पेज पर आपको कोर आउटपुट से रिलेटेड एक आर्टिकल दिख जाएगा। हालांकि देखो कोर सेक्टर का आउटपुट और आईआईपी जैसे जो इंडेक्सेस हैं वो डेली बेसिस पर, डेली बेसिस पर आपको देखने को मिलते हैं। नहीं, not daily basis, monthly basis पर अखबार में छपते रहते हैं। लेकिन क्या है कि ये महत्वपूर्ण आर्टिकल है क्योंकि यूपीएससी Prelims में क्वेश्चन यहाँ से पूछ चुका है, दोबारा पूछने की संभावना है। इसलिए मैं हमेशा से ये प्रयास करता हूँ कि एटलीस्ट जब आप ये वाला क्वेश्चन देखें वहां पर जब आप Prelims दे रहे हो तो आप एटलीस्ट उसको सही कर दें। तो इसलिए ये वाला आर्टिकल अगेन <clears throat> हम डिस्कस करेंगे और मैंने ऑलरेडी डिस्कस भी कराया हुआ है आईआईपी के बारे में और कोर्स इंडस्ट्री के बारे में, ठीक है। चलिए और बात करते हैं इसके अलावा Arm forces special power act की काफी न्यूज में है, क्योंकि होम मिनिस्ट्री ने ये कहा था कि जम्मू कश्मीर से हम इसको हटाने की बात कर रही थी, चर्चा कर रहे थे, तो वहां पर ये न्यूज में आया था काफी। फिर उसके बाद मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हो सकती है, तो आरबीआई के आज टूल्स भी कर लेंगे हम इसके साथ, क्योंकि टूल्स मैंने आपको बताए नहीं है। टूल्स दो टाइप के होते हैं, एक तो भाई आपका क्वांटिटेटिव टूल होता है, क्वालिटेटिव टूल होता है। जो क्वांटिटेटिव टूल्स हैं उनको हम देखेंगे और उसके बिहाफ पे कम से कम कम से कम पांच क्वेश्चंस मैं आपसे करवाऊंगा, कम से कम पांच क्वेश्चन मैं आपको दूंगा आज, जिसका रिप्लाई आपको कमेंट बॉक्स में करना है। थोड़ा सा टेक्निकल इशू है, वरना कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स जब तक ओपन हो ही जाएगा, ठीक है। यस, अब सबके कमेंट मुझे धीरे धीरे दिखाई देने लग गए हैं। यस <clears throat> सबके कमेंट अब मुझे धीरे धीरे दिखाई देने लग गए हैं। यस, सुमन लांबा, शिल्पा, हाँ, सूरज बहुत दिन बाद क्लास कर रहे हैं, नागेंद्र चौधरी, हाँ ठीक है। अब आपके कमेंट मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। हाँ यस, आप सबके कमेंट मैं देख सकता हूं मेरे मोबाइल फोन में, क्योंकि कुछ टेक्निकल इशू है तो सामने नहीं दिखाएंगे दिखेंगे स्क्रीन पर। कोई भी इशू हो आप जस्ट बता दीजिएगा। यस, गुड इवनिंग सबको, काफी लेट कमेंट देखना शुरू हुआ। फिर उसके बाद फिस्कल डेफिशिएट से रिलेटेड एक आर्टिकल आया है कि गवर्नमेंट का जो है फिस्कल डेफिशिएट बढ़ गया है, उसके रिलेटेड बात करेंगे कि फिस्कल डेफिशिएट होता क्या है, और यहां पर समझेंगे एफआरबीएम को, fiscal responsibility budget management act के बारे में, है ना। तो तीन चार चीजें हमें सीखनी है, ठीक है। तो चलिए वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं। किसी को कोई डाउट अभी तक? तो चार चीजें हमें डिस्कस करनी है आज के आज के इस क्लास में, ठीक है। गुड इवनिंग, राधे राधे, सबका कमेंट मैं देख पा रहा हूं। यस, चरण स्पर्श, डॉली, गुड इवनिंग, राधे राधे, यस ठीक है। तो आप सबके कमेंट्स में देख पा रहा हूं, डोंट वरी, ठीक है। तो चलिए देखो, एट कोर इंडस्ट्री से रिलेटेड ये आर्टिकल है। आपको पता है कि जो आईआईपी है, सीएसओ मासिक रूप से उसे जारी करता है, और आईआईपी के अंदर ही एट कोर इंडस्ट्री है, और एट कोर इंडस्ट्री के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। तो चलिए एक बार और डिस्कस कर लेते हैं। क्यों डिस्कस करेंगे? क्योंकि यूपीएससी ने ऑलरेडी एट कोर इंडस्ट्री पर यूपीएससी में दो बार सवाल पूछा है। एक तो ये बार पूछा था कि सबसे हाईएस्ट वेटेज किसका, इसका आंसर दो, क्योंकि मैंने करवा रखा है, तो बताओ इसमें से सबसे हाईएस्ट वेटेज किसका है, सबसे हाईएस्ट वेटेज किसका है, आंसर दो प्लीज। यस, कोल प्रोडक्शन का है, इलेक्ट्रिसिटी का है, फर्टिलाइजर का या स्टील प्रोडक्शन का है? इसका आंसर क्या होगा? ए बी सी डी, बताइए। यस, सबसे हाईएस्ट प्रोडक्शन किसका है बताओ, चलिए जल्दी बताओ, जल्दी बताओ।
यस, इसका आंसर क्या होगा? ए बी ए ए। अच्छा देखो, वैसे सबसे ज्यादा तो रिफाइनरी प्रोडक्ट का है, सेकंड पे इलेक्ट्रिसिटी का है, थर्ड पे स्टील का है और सबसे लास्ट में आपको फर्टिलाइजर का है। तो इसका आंसर जो करेक्ट होगा वो बी होगा, क्योंकि यहां पर देखो मैंने बताया हुआ है कि बिजली का जो आपका एट, एट कोर इंडस्ट्री है उसका 19.85 है, ठीक है। सो ओवरऑल आईआईपी के बारे में हम दोबारा रिवाइज करेंगे कि आईआईपी जो है क्या करता है, किसी अर्थव्यवस्था में कोई औद्योगिक उत्पादन होता है तो उसकी परिवर्तन को मापता है। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी कि सीएसओ के द्वारा इसे मासिक रूप से मंथली बेसिस पर पब्लिश किया जाता है और इसका आधार वर्ष 2011-12 है। लेकिन हमें बात करनी है मेन एट कोर इंडस्ट्री के बारे में, आठ प्रमुख उद्योगों के बारे में। आईआईपी के अंतर्गत ये आठ प्रमुख उद्योग हैं जिन पर बेसिकली जो चीजें जो भी है सूचकांक निकाला जाता है। तो इसमें कुछ चयनित मुख्य उद्योगों के संयुक्त और व्यक्तिगत उत्पादन प्रदर्शन का मूल्यांकन है। टोटल इसमें आठ सेक्टर कौन कौन से हैं जो कोर सेक्टर हैं, देख लीजिए। रिफाइनरी प्रोडक्ट, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड, स्टील से रिलेटेड, कोयले से रिलेटेड, क्रूड जो कच्चा तेल है आपका, गैस से रिलेटेड है ना, natural gas and cement and उर्वरक। सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा भार किसका है याद रखिएगा, 28, और उर्वरक का सबसे कम है। तो प्लीज ये ऑर्डर आप सभी को याद हो जाएगा ना? यस यस, ये ऑर्डर सबको याद हो जाएगा ना। फिर अगर बात करें को तो ओवरऑल आईआईपी में, इसमें जो आईआईपी में इस एट कोर इंडस्ट्री का टोटल हिस्सा है 40.27। यूपीएससी ने एक बार Prelims में यूपीएससी ने एक बार Prelims में यही स्टेटमेंट उठा के पूछ लिया था कि आई एट कोर इंडस्ट्री का जो योगदान है आईआईपी में, क्या वो फोर्टीन फोर्टी पॉइंट टू सेवन परसेंट है? तो बिल्कुल सही ऑप्शन था वो। फिर उसके बाद भारत के वाणिज्य उद्योग मंत्रालय के औद्योगिक नीति संवर्धन विभाग के तहत ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर आर्थिक सलाहकार कार्यालय द्वारा संकलित और प्रकाशित होता है आपका एट कोर इंडस्ट्री, ठीक है। तो ये सारी चीजें, ये चार चीजें याद रखनी है। इसके बिहाफ पर चलिए मैं आपको दो क्वेश्चन करवाऊंगा। पहला क्वेश्चन का आंसर दीजिए, आठ प्रमुख उद्योगों में से सबसे अधिक और सबसे कम भार वाले निम्नलिखित में से कौन कौन शामिल हैं, बताइए इसका आंसर क्या होगा। गुड इवनिंग कंचन, बताइए इसका आंसर क्या होगा। यस, इसका आंसर क्या होगा, फटाफट रिप्लाई दो। C is the correct answer, yes C is the correct answer.
सर आपका न्यू वीडियो वाटर क्राइसिस आया, हाँ यस। सो मेरा एक नया वीडियो, मैं ऑलरेडी एक कोरल रीफ पर वीडियो अपलोड कर चुका हूं कि उसको आप मेंस के हिसाब से यूज कर सकते हैं। पूरा कोरल रीफ के बारे में ब्रीफ आइडिया मैंने वहां पर दिया है। एक वीडियो मेरा आया है बेंगलुरु वाटर क्राइसिस पर, आप उसको भी इस क्लास के बाद देख सकते हैं। उसको मेंस में एज अ केस स्टडी आप यूज कर सकते हैं। और जल संकट के ऊपर जो मैंने क्वेश्चन दिया उसको आप, आप बेसिकली घर पे बैठ के लिख सकते हैं। ऊपर से जल संकट की जो समस्या है वो क्या है, क्यों है, क्या प्रभाव है, गवर्नमेंट की क्या स्कीम है, वहां पर वो मैंने समझाया हुआ है। तो सब उसको देखना इस क्लास के बाद वाटर क्राइसिस पर जो वीडियो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। देख लिया सर, पूरा देख लिया, अभी तो अपलोड हुआ इतने में पूरा। ये क्या उर्दू चल रही है, क्या हो गया शिवानी यादव, समझ में नहीं आ रहा है, उर्दू में बोल रहा हूं मैं। <clears throat> अभी तो आया है, तुरंत कैसे देख ली? हाँ सूर्यकांत, ये <laughs> इसका कॉमन डायलॉग रहता है हमेशा लड़के का। <laughs> हाँ जरूर देखना जब आपको टाइम मिले। वंदना मौर्य गुड इवनिंग। हाँ एक मिनट पहले आया, आपको नोटिफिकेशन आया होगा, ठीक है। So C is the correct answer. चलिए इसका रिप्लाई दीजिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इसका रिप्लाई दीजिए, इस क्वेश्चन का। यस, जय बजरंगबली। <laughs> आप देखेंगे ना कि आज मैं आपको ना मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बेस पे कम से कम पांच क्वेश्चन कराने वाला हूं। और पांच क्वेश्चन किस तरीके से यूपीएससी, मतलब हर बार यूपीएससी बैंकिंग से क्वेश्चन पूछता है, उसकी भी हम बात करेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। पूछ रहा है कौन सा कथन सही है, आईआईपी के बारे में पूछ रहा है, पूछ रहा है कि आईआईपी में ओवरऑल आईआईपी एक समग्र संकेतक है जो औद्योगिक उत्पादों की एक श्रृंखला की उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन को मापता है, और आईआईपी का आधार वर्ष 2011-12 है। यस, सब कुछ समझ में आ गया। यस, आपके कमेंट में देख पा रहा हूं फोन में। यस, तो बिल्कुल ओवरऑल देखो आईआईपी का यहां पे मैंने देखो यहां पे आपको बताया था कि औद्योगिक उत्पादन के परिवर्तन को मापता है, तो बिल्कुल सही है। एंड सेकंड ऑप्शन भी ठीक है, 11-12 इसका क्या है ओवरऑल, इसका एक बेसिकली बेस ईयर है, ठीक है। तो C is the correct answer. चलिए ये आर्टिकल हमें और ज्यादा डेप्थ और डिटेल में डिस्कस करना है, जो कि रिलेटेड है arm forces special power act, AFSPA भी कहा जाता है इसको कभी कभी। सुना है इसके बारे में? सुना है इसके बारे में, है ना? इसके बारे में सुना है नहीं सुना है? आसपा के बारे में सुना है या फाउंडेशन में पढ़ा होगा आपने, फाउंडेशन फैकल्टी से, ठीक है, स्पेशली पॉलिटी वाले फैकल्टी से पढ़ा होगा, सिक्योरिटी जो पढ़ाने आए होंगे उनसे पढ़ा होगा। No sir, yes sir, yes sir, ये बोल रहे हैं कि <clears throat> भाई।
यस, तो सबने इसके बारे में जिन्हों-, जिन्होंने नहीं पढ़ा है चलिए उनकी बात करते हैं हम। द हिंदू के चार पेज पर यह दिख जाएगा कि government extend arm forces special power act in part of Nagaland Arunachal Pradesh. तो इसके बारे में हम देखेंगे कि अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में या फिर आसपा होता क्या, ये ओवरऑल इससे रिलेटेड मेंस में जो क्वेश्चन बन सकता है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो 2015 में सशस्त्र, जो बेसिकली अगर देखें तो इसका जो फुल फॉर्म है वो है सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन। इसके बारे में ऑलरेडी यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है दो हज़ार पंद्रह में। तो ये एक्चुअली ये होता क्या है, यानी कि ये आसपा जो है, यानी कि आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर जो एक्ट है नाइनटीन फिफ्टी एट, ये होता क्या है? देखो ये जो एक्ट है, सबसे पहले अगर इसके ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की हम बात करें, यस बेटा बिल्कुल, बहुत सारे बच्चों ने फुल फॉर्म भी लिखी है, ठीक है। तो सशस्त्र बल विशेष शक्ति अध्यादेश, सशस्त्र बल विशेष शक्ति अध्यादेश सबसे पहले लाया गया था उन्नीस सौ बयालीस में, और उन्नीस सौ बयालीस में एक आंदोलन चल रहा था, उसका नाम था भारत छोड़ो आंदोलन। क्या नाम था? भारत छोड़ो आंदोलन। उसके दौरान जब वायसराय लिनलिथगो थे उस वक्त ये, ये जो है सशस्त्र बल जो है, सशस्त्र बल विशेष शक्ति अध्यादेश उन्नीस सौ बयालीस में लाया गया था। उसके बाद इसे हमने आगे बढ़ाए रखा और ये बेसिकली जो भी इंसर्जेंसीज होती हैं या कोई एरिया जो है अशांत एरिया है, डिस्टर्ब एरिया है, वहां पर सार्वजनिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए हमने इसको कंटिन्यू किया। तो कहीं ना कहीं ये जो आसपा एक्ट है ये क्या है? ये भारत की संसद का एक अधिनियम है जो भारतीय सशस्त्र बलों को यानी कि आर्म फोर्सेस को अशांत क्षेत्र में सार्वजनिक व्यवस्था यानी कि पब्लिक, पब्लिक जो ऑर्डर है को बनाए रखने के लिए विशेष शक्तियां प्रदान करता है। तो क्या है आपका ओवरऑल भारतीय सशस्त्र बलों को अशांत क्षेत्र में सार्वजनिक व्यवस्था बनाए रखने के लिए विशेष शक्तियां प्रदान करता है, वही है आपका सशस्त्र बल। इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य सिंपल सी बात है, दो उद्देश्य है। एक तो किसी भी क्षेत्र को आंतरिक अशांति से बचाना, इंटरनल डिस्टरबेंस से बचाना, ठीक है, और या फिर जो व्यक्ति जो इनके खिलाफ जो इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं उनको शांत करना। दूसरा, केंद्र सरकार द्वारा किसी भी क्षेत्र को अशांत क्षेत्र घोषित कर उसके सार्वजनिक व्यवस्था, वहां की पब्लिक ऑर्डर को बनाए रखना, ये सब इसके उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं। इसी के बिहाफ पे मैं एक आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन दूंगा, प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मैं आपको दूंगा, उस प्रैक्टिस क्वेश्चन को आपको घर पे अटेम्प्ट करना है। तो क्या-क्या अधिकार है भाई इन केंद्र सरकार के पास और सेना के अधिकारियों के पास इस एक्ट के तहत, arm forces special power act के तहत क्या-क्या अधिकार हैं? अधिकार ये है कि केंद्र सरकार जो है, राज्य के राज्यपाल, केंद्र सरकार राज्य के किसी भी हिस्से या फिर पूरे राज्य में जो अशांत क्षेत्र घोषित कर सकती है, तो ये केंद्र सरकार के हाथ में है, ठीक है।
बात करेंगे, इसमें भी एक फ्लॉ है जो कि सेकंड एआरसी में समझाया था कि हम सुझाव में उसकी बात करेंगे। उचित चेतावनी देने के बाद गोली चलाना, अन्य प्रकार के बल का प्रयोग, भले ही किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए, तो सेना के पास ये अधिकार है कि अगर कोई व्यक्ति अशांत क्षेत्र में अगर सेना जो है किसी व्यक्ति पर गोली भी चला देती है तो वहां पर उसके उसको बेसिकली अगर देखें तो उस पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी, कोई कानूनी, क्योंकि कानूनी छूट इस पे प्राप्त है, ठीक है। तो चेतावनी देने के बाद गोली चलाना और किसी अन्य प्रकार के बल का प्रयोग करना इंसर्जेंट ग्रुप के खिलाफ, चाहे उसकी मृत्यु क्यों ना जाए सामने वाले व्यक्ति की, ठीक है, ये सेना के पास अधिकार है। संदेह के आधार पर सेना किसी को भी गिरफ्तार कर सकती है, संदेह के आधार पर सेना किसी को भी गिरफ्तार कर सकती है इस एक्ट के तहत। तलाशी लेने के लिए किसी वारंट की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अक्सर आपने मूवीज में देखा होगा, अक्सर आपने यस अक्सर आपने मूवीज में देखा होगा कि जब किसी के घर कोई, जैसे गोविंदा की कोई मूवी है तो, या फिर शाहरुख खान की कोई मूवी है, या फिर अजय देवगन की कोई मूवी है, सलमान खान की मूवी है, कोई किसी के घर पे अगर गया, विलन के घर पे रेड मारने गया है हीरो, तो पूछते हैं कि तला कुछ वारंट वगैरह लाए हो, सर्च वारंट, तो वो मना करते हैं कि नहीं नहीं सर्च वारंट नहीं ले आए, तो तलाशी नहीं लेने देते, तो अक्सर उनको सर्च वारंट दिखाते हैं। लेकिन इस एक्ट के तहत किसी सर्च वारंट की जरूरत नहीं है, जहां मन करे घुस जाइए और जहां पर आप ये arm forces special power act लगाए और तलाशी ले लीजिए, ठीक है। सेना के अधिकारियों को अपने कार्यों के लिए कानूनी रूप से छूट प्राप्त है। अगर वो किसी की, मान लीजिए सेना का अधिकारी किसी को बेसिकली मार देते हैं उस एक्ट में जहां पर, उस एरिया में जहां पर ये जो है बेसिकली ये कानून लागू है, तो वहां पर उन पर कोई कानूनी कार्रवाई भी नहीं होगी। इस कानून के तहत काम करने वाले किसी भी व्यक्ति के खिलाफ कोई अभियोजन, मुकदमा, अन्य कानूनी कार्रवाई नहीं होगी, मतलब ये इन सबसे स्वतंत्र हैं। तो ये सारी के सारे सेना को अधिकार हैं। केंद्र सरकार जो है किसी भी एरिया को, भारत के किसी क्षेत्र को या किसी राज्य को या राज्य के किसी क्षेत्र को अशांत क्षेत्र घोषित कर लगा सकती है। तो ज्यादातर नॉर्थ ईस्ट में, जम्मू कश्मीर में ये सब हमें देखने को मिला और पूरा अधिकार वहां पर सस, जो है बेसिकली सेना वहां पर ले लेती है। तो चलिए कुछ कमेंट्स मैं आपसे लेता हूं कि क्या आसफा को बने रहना चाहिए, इसका पक्ष क्या होगा, क्या इसको बने रहना चाहिए, क्या इसको बने नहीं रहना चाहिए? तो चलिए पहले पॉइंट्स दीजिए कि इसको बने रहना चाहिए तो क्यों बने रहना चाहिए, बताइए। अब अपने पॉइंट्स दीजिए। यस, फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन होता है, वेरी गुड। फंडामेंटल राइट्स का भी उल्लंघन होता है, इसलिए इसको नहीं बना रहना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से फंडामेंटल राइट का भी उल्लंघन होता है। नहीं, इसको इसलिए नहीं बना रहना चाहिए, बना रहना चाहिए क्योंकि बना नहीं रहना चाहिए क्योंकि फंडामेंटल राइट और ह्यूमन राइट दोनों का उल्लंघन इससे होता है, ठीक है। नहीं, अरे मैं ये कह रहा हूं नहीं होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए, अपने तर्क दो, ठीक है।
यस, होना चाहिए क्योंकि भाई हमें पब्लिक ऑर्डर जो है मेंटेन करके रखना है, पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करके रखना है, ठीक है। देश की एकता अखंडता को सुनिश्चित करना है, वेरी गुड पॉइंट। और, और इंटरनल सिक्योरिटी के आधार पर, ठीक है, ठीक है, ठीक है। सो ओवरऑल अगर आप देखेंगे कि क्यों होना चाहिए, इसलिए होना चाहिए ये act, arm forces special power act इसलिए होना चाहिए ताकि किसी अशांत क्षेत्र में जो इंसर्जेंट ग्रुप है, जो विद्रोही ग्रुप है, उसको हम दबा सकें। मतलब क्योंकि उसको भी, क्योंकि उसको क्या पता किसी दूसरे देश से मदद मिल रही हो, हथियार मिल रहे हो। एक मूवी है आयुष्मान खुराना की, नॉर्थ ईस्ट के ऊपर बेस्ड है वो, तो वो वाली मूवी देखना आप, मुझे नाम उसका याद नहीं आ रहा, कोई सजेस्ट करेगा मुझे नाम? ठीक है। आंतरिक सुरक्षा का मामला है कि हमारा आंतरिक सुरक्षा बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और इसी आंतरिक सुरक्षा की वजह से देश की एकता अखंडता को हम सुनिश्चित कर सकते हैं। सुरक्षा बलों का मनोबल बनाए रखना, ऐसा नहीं है देखो आसान क्षेत्र में क्या होता है, इंसर्जेंट ग्रुप सेनाओं पर क्या फेंकते हैं, पत्थर फेंकते हैं, गोलियां चला देते हैं, ठीक है, तो सेना का मनोबल गिर जाता है कहीं ना कहीं। तो ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो किसी ऐसे एरिया में जहां सेना को पावर देंगे तो उनका मनोबल रहेगा और ओवरऑल अगर हम देखें तो पब्लिक ऑर्डर को वो बनाए रखेंगे, ठीक है, यस यस। <clears throat> उसके बाद एक सुप्रीम कोर्ट का केस था, Naga people movement of human right बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। तो इसमें इसकी जो वैधानिकता है आसपा की या arm forces special power act की, उसकी वैधानिकता को इसलिए इन्होंने बरकरार रखा सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में, इसलिए हम कहते हैं कि भाई इसको होना चाहिए। यस, अनेक है, शायद अनेक है, अनेक है, यस। चलिए, विपक्ष में तर्क क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि सुरक्षा बलों की प्रतिरक्षा का प्रावधान उन्हें अधिक क्रूरता से कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। सिंपल सी बात यह है कि भैया अगर किसी को भी व्यक्ति को मेरे से या आपसे कोई कह दे कि आप पर कोई केस नहीं होगा, इस एरिए में आप जो भी करोगे आपसे कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा, कोई कानूनी आपके ऊपर कार्रवाई नहीं होगी, तो कहीं ना कहीं अगर अगर मेरे मन में कहीं ना कहीं किसी के लिए द्वेष है या मेरे मन में मेरे अंदर क्रूरता भरी हुई है, तो हम क्या कर सकते हैं कि जो हमारा निर्णय है वो तर्क और तर्क के आधार पर कभी हम नहीं ले सकते, कहीं ना कहीं हमसे मानवाधिकारों का उल्लंघन होगा और कहीं ना कहीं गलती हमसे हो जाएगी। विद्रोह की भावना और ज्यादा गहरी हो सकती है। एक आसान क्षेत्र है, वहां पर भी इस टाइप का अगर कानून अगर हम लगा देंगे तो कहीं ना कहीं इंसर्जेंट ग्रुप और भड़केगा, ठीक है। बातचीत करने की बजाय अगर ऐसा काम हम करते हैं तो विद्रोह की भावना और ज्यादा गहरी हो जाती है, तो फिर डिमांड आने लगती है कि हमें तो अलग ही एरिया चाहिए, अलग ही देश बनाना है, ठीक है।
यस, रिफॉर्म की आवश्यकता है, बात करेंगे हम, क्या नाम है, किल, ये अमित यादव। <clears throat> यस बिल्कुल, यस अमित यादव, अभी इसकी आवश्यकता की बात करेंगे। मानव अधिकारों का उल्लंघन होता है, फंडामेंटल राइट का, तो किसी भी सैन्य रूप से अल्पावधि तक नियंत्रित किया जाना चाहिए क्योंकि ये उस क्षेत्र के विकास में बाधा बन सकता है। देखिए एक क्षेत्र जहां पर यह कानून नहीं है, जबकि दूसरा क्षेत्र आसान क्षेत्र जहां पर यह कानून है, अब ये सालों सालों, 10-10 साल, 5-5 साल, 20-20 साल तक अगर ये कानून लगा हुआ है तो वहां का जो डेवलपमेंट है एज कंपेयर टू जहां पर ये सारी चीज, इस टाइप का कानून नहीं लगा हुआ है, तो वहां पर डेवलपमेंट कम होगा एज कंपेयर टू जहां पर कानून नहीं है वहां पर डेवलपमेंट ज्यादा होगा। तो उन लोगों के विकास में भी ये बाधा हो सकता है, बातचीत हम कर सकते हैं। इसके हटाने पर विद्रोहियों को दुश्मन देश और मदद मिल सकती है। तो अगर इसको हमने हटा दिया और इंसर्जेंट ग्रुप किसी एरिया में डोमिनेट करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे आर्म फोर्सेस के पास पावर तो रहेगी नहीं, पावर नहीं रहेगी, इट मींस कि कहीं ना कहीं कानूनी कार्रवाई हो जाएगी, इसलिए वो डरते रहेंगे। आपने बहुत सारी मूवीज में देखा होगा कि जो है बेसिकली जो हमारे देश के नौज जो जवान हैं उन उनके ऊपर मूवीज में भी देखा है, रियल में भी पत्थर फेंकना और ये सारी चीजें आसानी आसानी से वो कर देते हैं, तो उनके मनोबल को बढ़ावा मिलेगा। और जो हमारे दुश्मन देश हैं, जो जो दुष्ट राष्ट्र हैं, वी कैन से कि जैसे पाकिस्तान, चाइना, और इसको हेल्प कर सकता है, बढ़ावा दे सकता है। तो अगेन इससे क्या होगा, अगर हटेगा तो भारत की एकता, अखंडता जो सुनिश्चित हमें करनी है, जो हमें आंतरिक अशांति बनाए रखनी है, वो कहीं ना कहीं भंग हो जाएगी। तो ये सारे कारण है कि नहीं होना चाहिए और होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद कुछ सुझाव हैं कि जिसके का, जिस जिन चीजों को हमें कंसीडर करना चाहिए। तो जैसे जगजीवन जो सॉरी नॉट जगजीवन, जीवन रेड्डी समिति 2004 में बनी, इन्होंने बोला कि आसपा को ना निरस्त कर दिया जाना चाहिए, इसकी बजाय यूएपीए में क्या करना चाहिए, उचित प्रावधान शामिल करने चाहिए कि कोई एरिया अगर अशांत क्षेत्र है, कोई एरिया अगर अशांत क्षेत्र है तो उस एरिया को, उस एरिया में हम क्या-क्या चीजें कर सकते हैं, तो इसको यूएपीए के तहत लाना चाहिए और आसपा को निरस्त करना चाहिए, ठीक है। तो सशस्त्र बलों और अर्धसैनिक बलों की शक्तियों को भी स्पष्ट करना चाहिए, ठीक है, जैसे तलाशी लेना, किसी को किसी को किसी के ऊपर फायर कर देना, तो इन सब में क्या करना चाहिए कि ओवरऑल हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि उनकी शक्तियां डिफाइन हो कि आप इस वाले एरिया में ये ये काम कर सकते हैं, ये काम नहीं कर सकते हैं। तो मतलब एक लिस्ट आपके पास रहे डू और डोंट्स की, ठीक है, डूज की और डोंट्स की, ठीक। जिस क्षेत्र में सशस्त्र बल तैनात है, जहां भी ये आसपा लगा हुआ है, वहां प्रत्येक जिले में एक शिकायत निवारण कक्ष भी स्थापित होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड एआरसी आता है।
सेकंड एआरसी मतलब द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग, इन्होंने कुछ रिकमेंडेशन दी। सर यस, अभी झा पूछिए क्या क्वेश्चन है आपका। सेकंड एआरसी, सेकंड एआरसी ने कुछ रिकमेंडेशन दी और इन्होंने भी यही बोला कि ऐसा करिए जो arm forces special power act है ना उसको निरस्त कर दीजिए। निरस्त करने के लिए इन्होंने बोला। पूछिए क्या क्वेश्चन है। मेरा नोट्स आप ऐसे पढ़ा रहे हैं कि मेरे नोट्स रिवीजन हो रहा है, तो ये तो अच्छी बात है, इसमें परेशान होने वाली क्या बात है। और ये कहीं ना कहीं ये एक्ट क्या करता है, इन्होंने बोला कि नॉर्थ ईस्ट के अंतर्गत, उत्तर पूर्व राज्यों के अंतर्गत अलगाववाद की, अलगाववाद की जो भावना है, अलगाववाद की जो भावना है उसको उत्पन्न करता है या पैदा करता है। ये सेकंड एआरसी का कहना है, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग का कहना है, ठीक है। और क्या कमेंट सर, एआरसी का फुल फॉर्म बता दिया दिया, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन, ठीक है, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग। उसके अलावा इन्होंने भी यही सेम बात कही कि यूएपीए, यूएपीए 1967 में संशोधन हो, संशोधन हो और वहां पर इन चीजों के अशांत एरिया से संबंधित प्रावधान हो। तो इन तीन पॉइंट्स को आप लिख सकते हो जब अभी मैं आपको मेंस का क्वेश्चन दूंगा वहां पर, ठीक है। फिर सुप्रीम कोर्ट का एक फेमस केस है Naga people's movement of human rights बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। इसमें भी कुछ रिकमेंडेशन थी कि जैसे केंद्र सरकार किसी एरिया को अशांत एरिया घोषित कर सकती है केंद्र सरकार, तो इसमें क्या करे केंद्र सरकार राज्य का परामर्श ले ले भाई, ठीक है, राज्य से एक बार पूछ ले, ठीक है, कि क्या हम इस एरिया को अशांत घोषित करें या नहीं करें, ठीक है। हाँ कोई बात नहीं, <clears throat> अब ये यस यस चलेगा, ये सारी चीजें चलेंगी, ठीक है। और इस एक्ट की समय समय पर समीक्षा हो, जैसे हर छह महीने बाद समीक्षा हो जाए कि भाई अब इसको हटाएं या लगाए रखें, ठीक है, समय समय पर समीक्षा हो। न्यूनतम बल का प्रयोग करें, न्यूनतम बल का प्रयोग मतलब अगर किसी एरिया में ये लगा हुआ है तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि उस एरिया में न्यूनतम बल का प्रयोग करें, ठीक है। बाकी इसकी इस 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 सुप्रीम कोर्ट के इस डिसीजन में, सुप्रीम कोर्ट के इस वर्डिक्ट में इन्होंने क्या करा कि आसफा जो है, arm forces special power act है, इसकी वैधानिकता को, इसकी वैधानिकता को बनाए रखा, इसकी वैधानिकता को बनाए रखा, ठीक है, ये याद रखना है। तो प्लीज ये नोट डाउन कर लीजिए, मैं हट जाता हूं, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप इसका, ठीक है, यस। चलिए व्हाइट से लिखिए, क्यों रेड से समझ नहीं आ रहा, इतनी बार तो बोल भी दिया है। चलो आपके कमेंट में देख रहा हूं, Sir English classes not available और अवेलेबल? अवेलेबल है, मतलब ओवरऑल अगर हम देखें तो इंग्लिश में ही हम डिस्कस करते हैं, तो यू कैन वॉच नो, मतलब you can follow this channel या फिर follow this current affair class on a daily basis, ठीक है। सर आपसे ट्यूनिंग सेट हो गया है, मजा आ रहा है। ये है रितेश जोन कह रहे हैं कि सर आपसे ट्यूनिंग सेट हो गया है, मजा आ रहा है, कहीं दूसरी जगह नहीं जाना है सर प्लीज, आप रहोगे लगता है करंट अफेयर में क्लियर हो जाएगा। <laughs> अच्छा यस, करंट अफेयर बिल्कुल बिल्कुल, मंथली मैगजीन का भी कुछ देखते हैं। ले लिए स्क्रीनशॉट, समझ गए, ये पॉइंट्स लिखने हैं आपको। चलिए इस बिहाफ पर आपको ये क्वेश्चन अटेंड करना है या फिर अटेम्प्ट करना है अपने घर पे, कोई बात नहीं, कोशिश तो करो। देखो जब भी इस क्वेश्चन को लिखोगे तो एक इसमें क्या रखना, इंट्रो पार्ट रखना, परिचय। अब ये मत लिख देना कि लिख रहे हो ये है परिचय, शुरू कर देना बस। 20-30 शब्द का एक इंट्रो लिख देना, फिर उसके बाद मेन बॉडी आएगा, मेन बॉडी आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद एक सॉल्यूशन आएगा, एक सॉल्यूशन आएगा या आगे की राह उपाय, ठीक है। तो वर्तमान परिप्रेक्ष्य में सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के महत्व, महत्व को उजागर करते हुए इसे लागू रखने के पक्ष और विपक्ष में अपने विचार रखें। तो तीन चीज यहां पर बतानी है, क्वेश्चन में साफ साफ पूछा हुआ है। आसफा का क्या महत्व है, चलिए व्हाइट कलर में लिख देता हूं, फिर बच्चे बोलेंगे समझ में नहीं आ रहा। देखो आसफा का महत्व क्या है ये हमें देखना है, उसके बाद क्या इसे लागू होना चाहिए। बहुत आसान क्वेश्चन है, जो मैंने समझाया जस्ट वही लिखवा रहा हूं आपको। इसका विपक्ष क्या है और सॉल्यूशन में क्या होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप कर सकते हो। सर हम आंसर राइटिंग मस्त करते हैं बट आप को दिखाए कैसे? देखिए इसका भी मैं कुछ ना कुछ एक स्मूथ प्रोसेस बनाता हूं, थोड़ा मुझे टाइम दीजिए। इतने जो मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं एक कॉपी बना लीजिए, ए फोर साइज जो सीट आती है और जिसमें यूपीएससी का सीट आता है वो कॉपी मिल जाती है, अवेलेबल होती है आराम से। उसमें इन क्वेश्चंस को नोट करके लिखते रहिए। तो आराम से इसमें बताना है कि महत्व क्या है, पक्ष और विपक्ष की अपने विचार इसमें प्रकट करो। तो इसमें आप जब पक्ष और विपक्ष की बात आएंगी तो भैया इसमें सेकंड ए आर सी और ये सब का महत्व की बात करोगे तो आप सारी चीजें इसमें मेंशन कर सकते हो। आप कर लोगे इस क्वेश्चन को, आई नो दैट, ठीक है। ये ढाई सौ वर्ड्स में, ढाई सौ वर्ड्स में लिखना है, चलो 250 वर्ड्स में लिखना है, 250 शब्दों में लिखना है, ठीक है। मैंने अभी तक डेली बेसिस पे जो क्लास होती है तो लगभग आपको मैंने 15-20 क्वेश्चन तो मेंस के दे ही दिए होंगे।
ठीक है, लिखते हो नहीं लिखते हो? देखो खेल सिर्फ लिखने का है और Prelims में क्वेश्चन प्रैक्टिस करने का, इसके अलावा कुछ है ही नहीं, है ना। अगर आप लिखोगे नहीं तो फिर क्या फायदा, अगर लिखोगे नहीं तो फिर ज्ञान अर्जित कर लोगे कि अच्छा ऐसा ऐसा है, किसी को बता दोगे, चार आदमियों में खड़े होगे, देखो आसपास इसलिए सही है इसलिए गलत है, उससे वाहवाही मिल जाएगी, उससे कुछ होना जाना है नहीं। मेन ये है कि मेन मेन काम हमारा क्या है, मेन काम हमारा है कि हम अगर हम Prelims की बात करें तो हमें जितने से ज्यादा से ज्यादा हम क्वेश्चन लगा सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं Prelims के, वो हम करें। मेंस में हम जितने ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सिलेबस से रिलेटेड लिख पाए, 150 वर्ड्स में, 250 वर्ड्स में, विद इन टाइम लिमिट, ये हमें कोशिश करनी है लगातार बेसिस पर, ताकि हम अपना स्कोर मैक्सिमाइज कर सकें और सिलेक्शन ले सकें। ये हमारा टारगेट होना चाहिए, ठीक है। कोई बात नहीं, इकोनॉमी आप टेंशन ना लो, जो भी चीजें अपडेट होती रहेंगी वो मैं करवा रहा हूं। आईआईपी और कोर इंडस्ट्री करवाया ना मैंने अपडेट अभी, ऐसे ही देखो फिस्कल डेफिशिट भी होगा। चलो नेक्स्ट आर्टिकल डिस्कस करते हैं। द हिंदू के 12 नंबर पेज पे है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो बैठक है, RBI monetary policy likely to hold rate on 5 April. तो 5 अप्रैल को मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो बैठक है वो बेसिकली हो सकती है और उसमें जो पॉलिसी रेट्स हैं वो सेम ही रहेंगे, ऐसा कुछ करके आर्टिकल कह रहा है। सो, ये तो हर 2-3 महीने में ये बैठक जो है होती रहती है, डोंट वरी, ठीक है। तो ओवरऑल हर 3 महीने में जैसे होती है, 4 बैठक तो होती है इसकी। सो ओवरऑल हमें यहां पर मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में क्या जानना है, देखो इन्फ्लेशन मैं आपको बता चुका हूं, देखो मैं क्या क्या बता चुका हूं, आप सुन लो पहले एक बार, ठीक है। इन्फ्लेशन मैं आपको बता चुका हूं, मार्केट में आरबीआई पैसा कंट्रोल कैसे करता है वो भी मैं बता चुका हूं, और कैसे लिक्विडिटी को इंजेक्ट करता है और कैसे लिक्विडिटी को सक करता है, दोनों चीजें मैं बता चुका हूं, है ना। तो जितने भी टूल्स हैं अगर उनके उनको उनका रेट अगर हम बढ़ा दें, इंटरेस्ट रेट अगर हम बढ़ा दें, तो वी कैन से कि मार्केट से आरबीआई क्या कर रहा है, आरबीआई अगर टूल देखो, टूल जो रेट है अगर वो बढ़ा दें, इसका मतलब लिक्विडिटी मार्केट में क्या हो जाएगी, तरलता, पैसा मार्केट में क्या हो जाएगा, देसी भाषा में समझो पैसा रोकड़ा कम हो जाएगा। और टूल के जो क्वांटिटेटिव टूल है उनके जो रेट्स हैं अगर वो घटा दें तो इसका मतलब मार्केट में जो तरलता है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। दो चीजें आपको मैं बता चुका हूं इन्फ्लेशन वाले चैप्टर में, ठीक है। अब देखो आपको ना एमपीसी में कुछ क्वांटिटेटिव टूल है, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के, जैसे रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट कोई बताएगा? रेपो रेट क्या होता है कोई बताएगा? कोई बात नहीं, अभी जहां डेली बेसिस पर क्लास लीजिए। कोई बताएगा?
आज करंट अफेयर की क्लास 9 पीएम पर है क्या? ये तो 6 पीएम पे चल रही है, कौन सी की बात कर रहे हो बेटा मधु? रेपो रेट कोई बताएगा? सिंपल सी बात है कि रेपो रेट के तहत बैंक जो है वो किससे पैसा लेते हैं? बैंक्स जो है आरबीआई से पैसा लेते हैं। एक होता है रिवर्स रेपो रेट, इसमें क्या होता है कि जो आरबीआई है वो बैंकों से पैसा लेती है, ठीक है, बैंक से पैसा लेती है। उसके बाद आपने सुना होगा एक सीआरआर। सीआरआर को देखो, सीआरआर का फुल फॉर्म है कैश रिजर्व रेशियो, हिंदी में इसको कहते हैं नगद आरक्षित अनुपात। अब कोई नहीं पूछेगा दोबारा कि सर मुझे इसमें डाउट है। सीआरआर में क्या है कि आरबीआई को, आरबीआई को सॉरी बैंक को, बैंक को आरबीआई के पास, आरबीआई के पास, आरबीआई के पास जो अपनी कुल जमा है उसका कुछ percent which is also decided by the Reserve Bank of India, तो जमा करवाना पड़ता है। क्या करवाना पड़ता है? जमा करवाना पड़ता है। यहां बस एक बात महत्वपूर्ण है जो जाननी चाहिए, दैट इज कि ओनली कैश की फॉर्म में जमा करवाना है, ओनली कैश की फॉर्म में जमा करवाना है। एक है स्टेटरी लिक्विडिटी रेशियो, इसको हिंदी में कहते हैं वैधानिक तरलता अनुपात। इसके अंदर क्या, क्या होता है कि जो बैंक हैं, जो बैंक्स हैं, बैंक्स जो हैं एक सर्टेन अमाउंट अपने, एक सर्टेन अमाउंट, कुछ अमाउंट अपने टोटल डिमांड और लायबिलिटी का एक सर्टेन परसेंटेज किसके पास रखना पड़ता है? अपने पास, आरबीआई के पास नहीं, अपने पास रखना पड़ता है। परसेंटेज याद करने की जरूरत नहीं है, सीजीएल वीजीएल में पूछता है परसेंटेज वगैरह, ठीक है, अपने पास रखने की जरूरत होती है। और इसमें क्या-क्या शामिल हो सकता है? जैसे ये कैश में रखा जाता है, इसमें क्या-क्या शामिल हो सकता है? गवर्नमेंट की सिक्योरिटी यानी कि सरकारी प्रतिभूतियां, गोल्ड रख सकता है, कैश रख सकता है, कुछ भी रख सकता है, है ना, गोल्ड रख सकता है, कैश रख सकता है, अदर सिक्योरिटीज जो है वो सारी रख सकता है, एसएलआर की फॉर्म में कुछ रख सकता है ऐसा, ठीक है। फिर आता है एक ओपन मार्केट ऑपरेशन, खुला बाजार परिचालन। इसमें क्या होता है कि जो बैंक्स होते हैं या जो आरबीआई होता है वो क्या करता है, खरीद करता है गवर्नमेंट सरकारी प्रतिभूतियों की, और क्या करता है साथ में बिक्री भी करता है, खरीद और बिक्री दोनों एक साथ करता है। इससे करता क्या है, लिक्विडिटी को, तरलता को या तो मार्केट में बढ़ा देगा या तरलता को मार्केट में कम कर देगा, ठीक है। ये सारी चीजें हैं एमपीसी के टूल में। किसी को कोई डाउट है तो बताओ, किसी को आई आर आर, फिर से आर आर, देखो ये तो कोई मूवी नहीं है। बैंक जो है आरबीआई से पैसा उधार लेते हैं, जिस दर पर पैसा उधार लेते हैं, जिस परसेंटेज पर पैसा उधार लेते हैं ब्याज पर, उसे क्या कहा जाता है, रेपो रेट कहा जाता है। और किसी को कोई डाउट?
हाँ, लिक्विडिटी इंक्रीज और डिक्रीज, अगर इन सब टूल्स का रेट जो है, मान लीजिए दस परसेंट रेट है, मैं कह रहा हूं आरबीआई कहता है कि आज से पांच परसेंट हो जाएगा, अगर हम डिक्रीज कर देते हैं तो मार्केट में तरलता बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, क्योंकि अब ब्याज कम हो गया है। और इसी के टूल्स का प्राइस अगर हम बढ़ा दें तो लिक्विडिटी क्या हो जाएगी मार्केट में, कम हो जाएगी, तरलता कम हो जाएगी। ठीक है, all doubt clear clear clear. CRR bank को आरबीआई के पास रखना पड़ता है, नहीं ऐसा नहीं है, सीआर हाँ सीआरआर रखना पड़ता है, एसएलआर बैंक जो है केप्ट विद इटसेल्फ अपने पास रखते हैं। ठीक है, ये याद रखना, नो डाउट। बिल्कुल नोट्स बनाना पड़ेगा, मैंने वीडियो बनाई हुई है कि अखबार कैसे पढ़ें, देख सकते हो। Under SDF, okay, oh base, yes, under SDF, लड़का पढ़ के आया है, एसडीएफ की बात कर रहा है, पता भी है एसडीएफ क्या होता है, कब इंट्रोड्यूस हुआ था, पढ़ के आया बच्चा लग रहा है। <clears throat> एसडीएफ स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी होती है, अलग चीज है, ठीक है, कभी और समझा देंगे। चलिए, और इसके अलावा देखो एक एमएसएफ भी होता है, एक चीज और बताना भूल गया, दैट इज एमएसएफ। क्या होता है एमएसएफ? मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। इसके तहत क्या होता है कि आरबीआई ने रेपो रेट के थ्रू भी पैसा ले लिया और अब आरबीआई ने बैंक रेट के थ्रू भी पैसा ले लिया। आरबीआई की जरूरत, सॉरी बैंक्स की जरूरत, नॉट आरबीआई, बैंक्स की जरूरत पूरी हो नहीं रही, तो आरबीआई क्या है कि एक्स्ट्रा पैसा उधार लेता है एमएसएफ के तहत, और इस पर जो बैंक है वो ज्यादा ब्याज देते हैं किसको, आरबीआई को। ठीक है, ये याद रखना। और इसमें एक लिमिट भी है कि टू परसेंट, मतलब टोटल डिमांड का जैसे ओवरऑल टू परसेंट ही ले सकते हैं, कोई ज्यादा इतना महत्वपूर्ण है नहीं। ठीक है, ये भी एक टूल ही है। तो चलिए अब देखो पांच क्वेश्चन सॉल्व करवाने हैं, चलिए बताइए फटाफट। चलिए बात करते हैं पहले क्वेश्चन की, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा बताइए। अब आराम से आपसे क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे लगातार। बहुत आसान है क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन है ये। स्टैंडर्ड फिक्स्ड डिपॉजिट नहीं होता, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी होता है अभी जा। तो बेसिकली आरबीआई को कोलेटरल नहीं देना पड़ता बैंकों को, तो बैंक अपना सरप्लस पैसा जमा कर सकते हैं आरबीआई के पास, ये होता है स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी, और कुछ नहीं होता है। ठीक है, अब मैं सोच रहा था कभी और बताऊंगा, अब आप परेशान हो रहे हो।
<clears throat> देखो ये जो क्वेश्चन है सबसे आसान क्वेश्चन है, अगर मैं सॉल्व करवाऊं आपसे, डी फोर धोखा, मंतेश किसने दे दिया आपको धोखा है, ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, है। <laughs> यस, 2022 में ये क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा है, 2022 ने 22 में ये क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा है, है ना। तो ओवरऑल मुद्रास्फीति को नियंत्रण और कीमत स्थिरता कौन बनाए रखता है? भारतीय रिजर्व बैंक बनाए रखता है, ठीक है। चलिए, यस, हाँ हाँ हाँ, चलिए इस क्वेश्चन का रिप्लाई दो मंतेश, मंतेश इस क्वेश्चन का रिप्लाई दो बेटा, इस वाले क्वेश्चन का रिप्लाई दो। पूछ रहा है कि मांग प्रेरित मुद्रास्फीति उसमें वृद्धि के किन किन कारणों से होती है, है ना। इन्फ्लेशन मैं करवा चुका हूं और इन्फ्लेशन का टाइप भी मैं बता चुका हूं। पूछ रहा है कि with reference to Indian economy demand pull inflation can cause increase, किस वजह से डिमांड पुल इन्फ्लेशन हो सकती है, बताओ। क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, ब्लर दिख रहा है। देखो पूछा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में मांग प्रेरित मुद्रास्फीति उसमें वृद्धि निम्नलिखित में किन कारणों से हो सकती है या होती है। विस्तारित नीतियां पहला पॉइंट, दूसरा राजकोषीय, लिख लो अगर नहीं दिख रहा तो, राजकोषीय प्रोत्साहन, तीसरा मुद्रा मुद्रास्फीति सूचकांक मजदूरी, चौथा उच्च क्रय शक्ति, बढ़ती ब्याज दर पांचवा पॉइंट है। चलिए अब बताइए, ए <clears throat> सबसे पहले जो सही आंसर है वो दिया है, ये लड़का है अमित गेमर, गेम खेल गया लड़का। <clears throat> Yes, A is the correct answer. क्यों है? देखो एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी होगी, लोगों के पास पैसा आएगा, लोगों के पास अगर पैसा आएगा तो वो खर्च ज्यादा करेंगे, मतलब उनकी डिमांड बढ़ेगी, इसलिए ये वाला सही है। फिस्कल स्टिमुलस के तहत भी गवर्नमेंट बहुत सारी स्कीम्स के थ्रू मार्केट में पैसा इंजेक्ट करेगी, पैसा आएगा लोगों के पास। परचेजिंग पावर अगर किसी की ज्यादा है, तुम्हारी खरीद शक्ति बढ़ जाए तो डिमांड आएगी कि नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी। लेकिन इंटरेस्ट रेट अगर किसी का बढ़ रहा है, इंटरेस्ट रेट ब्याज दर किसी की बढ़ रही है, तो अगर कोई व्यक्ति इन्वेस्ट कर रहा है, मान लो ब्याज दर बढ़ गई और इन्वेस्टमेंट कर रहा है प्रोडक्शन में, तो ब्याज उसको महंगा पड़ रहा है, तो ब्याज उसको महंगा पड़ रहा है तो प्रोडक्ट का दाम भी कैसा हो जाएगा? महंगा। तो इस क्वेश्चन में एलिमिनेशन टेक्निक भी लग सकती है। अगर किसी को यह कंफर्म है कि पांच ऑप्शन, जो पांचवा ऑप्शन है वो गलत है, तब भी ये उत्तर आ जाएगा। ये 2021 में क्वेश्चन पूछा था। इस क्वेश्चन का रिप्लाई दो जरा भाई, इस क्वेश्चन का रिप्लाई दो जरा। इस क्वेश्चन, मजा आ रहा है ना क्वेश्चन सॉल्व करने में?
मजा आ रहा है सबको क्वेश्चन सॉल्व करने में? अरे यस और नो तो बोल दो, इस बार आपका ही नेम लूंगा। <laughs> इतना क्या दिक्कत है भाई, सब तो है। One of the following is like most inflationary in its effect. निम्नलिखित में से कौन सा अपने प्रभाव में सर्वाधिक मुद्रास्फीति कारक हो सकता है? सर्वाधिक ऋण की चुकौती, रीपेमेंट ऑफ पब्लिक डेप्ट, बजट घाटे के वित्तीयन के लिए जनता से उधार लेना, बजट घाटे वित्तीयन के लिए बैंकों से उधार लेना, डी ऑप्शन बजट घाटे के वित्तीयन के लिए नई मुद्रा का सर्जन करना या नई मुद्रा छापना। क्या आंसर होगा इसका? नहीं दिख रहा तो क्वालिटी बढ़ा लो खुशबू, बाकी लोगों को तो दिख रहा है, आंसर दे रहे हैं। यस, जिन्होंने भी डी आंसर दिया दैट इज करेक्ट, कि अगर हम मुद्रास्फीति कारक हो सकता है, सबसे बड़ा इन्फ्लेशनरी अगर कोई रीजन हो सकता है वो यही हो सकता है कि भाई हम क्रेडिट मतलब ओवरऑल हम देखें तो हम न्यू मनी का क्रिएशन कर दें और लोगों को पैसा बांटें तो डिमांड जनरेट होगी, डिमांड जनरेट होगी तो एक चीज के लिए, एक, एक वस्तु के लिए ज्यादा पैसा लोग देने को तैयार होंगे, तो मार्केट में अगेन से अगेन क्या होगा, फिर से दोबारा से, यस 2021 का ही है, दोबारा से इन्फ्लेशन हो सकती है मार्केट में। तो D is the correct answer, very good. इस क्वेश्चन का रिप्लाई दो, 57 2020 का है ये, ये क्वेश्चन 2020 का है, इसका रिप्लाई दो जरा भाई, इसका रिप्लाई दो जरा, इस क्वेश्चन का रिप्लाई दो जरा। आरबीआई अगर ये तय करता है कि उसे प्रसारवादी मौद्रिक नीति का अनुसरण करने का निर्णय लेता है तो इसमें से वो क्या नहीं करेगा, क्या नहीं करेगा? ये क्वेश्चन मैं पहले भी सॉल्व करा चुका हूं। D is the correct answer कोई बोल रहा है। अरे यहां देखो, सीमांत स्थायी सुविधा दर को बढ़ाना, अगर कोई व्यक्ति प्रसारवादी या कोई बॉडी प्रसारवादी मौद्रिक नीति आरबीआई अगर चला रही है तो प्रसारवादी का मतलब है जितने भी रेट्स हैं सबको कम कर देना, तभी तो जाके लिक्विडिटी मार्केट में होगी। तो second option is wrong, answer is C. तो सी जिसने भी दिया है वेरी गुड। सबसे पहले जो आंसर आया है सी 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 है ना, तो सी मतलब देखो जहां भी घटाना है, याद रखना एक्सपेंशनरी का मतलब कि जितने भी आरबीआई के टूल्स हैं, स्पेशली क्वांटिटेटिव टूल्स, उनके ब्याज दर को घटा देना। जब भी आरबीआई ये कह रहा है कि मैं प्रसारवादी नीति लेके आ रहा, मौद्रिक नीति लेके आ रहा हूं, इसका मतलब यह है कि मार्केट में वो तरलता को बढ़ाना चाहता है। और जब भी आरबीआई कहता है कि नहीं मैं संकुचित मौद्रिक नीति लेकर आ रहा हूं, इसका मतलब मार्केट से तरलता को खींचना चाहता है। इट मींस कि रेट बढ़ाएगा, घटाने का मतलब कि तरलता बढ़ाना चाहता है। ठीक, तो रिवर्स रिलेशन है।
चलो एक क्वेश्चन और सॉल्व करवाऊं, चलो इस क्वेश्चन का रिप्लाई दो, इस क्वेश्चन का रिप्लाई दो। ये दिख रहा है ना सबको? ये पांचवा क्वेश्चन है, पांच छह क्वेश्चन करा दूंगा आज। भविष्य में क्वेश्चन बना तो अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो आपका क्वेश्चन गलत होगा नहीं। बी आंसर कह रहे हैं बच्चे, बिल्कुल देखते हैं बी आंसर होगा या क्या होगा। क्या आंसर होगा भाई, क्या आंसर होगा? मधुप्रिया, इसी वजह से आपको शायद ब्लॉक किया गया था। आज मैच किसका है, ठीक है, तो ये सारी चीजें यहां नहीं, मैच किसका है नहीं है वो आप देखो, फिर आप बोलोगे सर प्लीज अनब्लॉक करा दो। कोई कह रहा है बी, कोई कह रहा है ए, तो A is the correct answer. अरे भाई ये क्वेश्चन मैं पहले भी सॉल्व करा चुका हूं। आरबीआई बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट यहां पर डिसाइड करती है, बिल्कुल सही है। बारह मेंबर बॉडी है क्या मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी? कितने मेंबर है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में, लिख के बताओ। टोटल छह मेंबर हैं, तीन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के और तीन आरबीआई की ओर से। क्या इसका चेयरमैन कौन होता है? यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर होता है या आरबीआई के जो हेड हैं, गवर्नर हैं, वो होते हैं? तो ये थर्ड भी गलत है, सेकंड भी गलत है। A is the correct answer, A is the correct answer. ठीक है, छह होते हैं, ठीक है, तो A is the correct answer. थोड़ा इसको भी पढ़ लो कि चेयरमैन कौन है। चलो एक क्वेश्चन और सॉल्व करवाऊंगा, एक क्वेश्चन और सॉल्व करवाऊंगा। चलो बताओ कि इनमें से कौन कौन से मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के टूल्स हैं, बता दो। अगर ये किसी ने गलत जवाब दिया ना, इसका मतलब कि वो व्यक्ति बिल्कुल ही ध्यान नहीं दे रहा है। बताओ इसका आंसर बताओ, इनमें से कौन से टूल्स हैं मॉनेटरी पॉलिसी के, बताओ। Very good Priya Yadav, very good बेटा। इट मींस कि आप बहुत गौर से चीजों को देख रही हैं। Neha Kumari very good. Amit Yadav क्या हो गया है भाई? तो C is the correct answer, क्योंकि बैंक रेट और ओपन मार्केट ऑपरेशन ये दो टूल हैं। पब्लिक डेप्ट और पब्लिक रिवेन्यू कोई टूल नहीं है आरबीआई के मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का। So C is the correct answer, one and two. Total छह क्वेश्चन मैंने आपसे सॉल्व करवाए। सो आई होप भविष्य में अगर क्वेश्चन बनेगा मॉनेटरी पॉलिसी से या टूल से तो आप उसको आराम से कवर कर लेंगे। अब इससे ज्यादा और क्या प्रैक्टिस कराऊं, ठीक है।
एक टॉपिक पर इतनी प्रैक्टिस बहुत होती है। चलिए ओवरऑल फिस्कल डेफिशिएट के बारे में एक आर्टिकल आया पेज नंबर 12 पर, वो कह रहा है कि फिस्कल डेफिशिएट जो सेंटर सेंट्रल का गवर्नमेंट का वो फिस्कल डेफिशिएट बढ़ चुका है, 15 लाख करोड़ हो चुका है, जो कि पहले 11 लाख करोड़ था। ठीक, तो यहां से हमें कुछ चीजें समझनी है। एक तो यह समझना है कि ये फिस्कल डेफिशिएट होता क्या है। घबराइए नहीं, इस फिजिकल डेफिशिएट को कहते हैं हिंदी में राजकोषीय घाटा। क्या कहते हैं? राजकोषीय घाटा। तो जित देखो डेफिशिएट क्या होता है? घाटा होता है। घाटा कब होगा? वेरी गुड, वह तभी तो मैं कराता हूं सारी चीजें प्रिया। घाटा क्या होता है? सिंपल सी बात है कि भैया मेरे पापा ने मुझे 100 रुपए दिए और मैं 10 रुपए उधार करके आ गया और ओवरऑल मैं कहूं तो 110 रुपए मैंने खर्च कर दिया, तो 10 रुपए का क्या हो गया? घाटा हो गया। मतलब अपनी आमदनी से ज्यादा खर्च कर देना क्या होता है? घाटा होता है। तो टोटल एक्सपेंडिचर टोटल रिसिप्ट से ज्यादा हो जाए, ठीक है, तो क्या होता है? घाटा होता है। लेकिन फिस्कल डेफिशिएट का जो फॉर्मूला है एक्सक्लूडिंग बोरोइंग, हमने उधार लेके जो इस, इसको पूरा करा है फिस्कल डेफिशिएट को, उसको हम क्या कर देते हैं? एक्सक्लूड कर देते हैं। इंक्लूड कर देंगे तो जीरो ही हो जाएगा, ठीक है, तो उसको क्या कर देते हैं हम? एक्सक्लूड कर देते हैं। तो ये फिस्कल डेफिशिएट का फॉर्मूला है। फिस्कल डेफिशिएट के बारे में यहां पर बोला है कि अराउंड 5.9% है अभी जीडीपी का, है ना, जीडीपी का 5.9% है, जबकि हमारा टारगेट कितना है? अराउंड 4.5% है। यस, क्या कमेंट्स कर रहे हैं बच्चे? <clears throat> यस, तो अभी हमारा टारगेट है 2025-26 तक 4.5%, 2025-26 तक बात करूंगा मैं इसकी अभी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये फिस्कल डेफिशिएट का ट्रेंड है ओवरऑल आप देखेंगे तो देखो यूपीएससी जब Prelims पूछेगा तो क्या पता, क्या पता आपसे ये भी पूछ ले, हाँ मैं पीडीएफ डलवा दूंगा, ठीक है। सो ओवरऑल क्या पता आपसे यूपीएससी पिछला ट्रेंड पूछ ले कि क्या पिछले 10 साल में लगातार आपका जो है फिस्कल डेफिशिएट जो है वो बढ़ रहा है, तो ऐसा भी नहीं है। लगातार पिछले 10 से घट रहा है, नहीं हो रहा, क्योंकि ये फ्लक्चुएट कर रहा है, up and down up and down हो रहा है, ठीक है। तो पिछले 5 साल का 10 साल का ट्रेंड आपको पता होना चाहिए। तो चलिए मोटी मोटी बातें जो फिस्कल डेफिशिएट के बारे में होनी चाहिए वो मैं आपसे कर लेता हूं। एक बार आपका, एक बार मैं आपके कमेंट देख लेता हूं, ठीक है। तो एफआरबीएम एक्ट होता है एक, एफआरबीएम एक्ट सबने सुना है एफआरबी एक्ट, एक्ट के बारे में, 2003 एक्ट है जैसे, बाद में इसमें संशोधन होते रहते हैं, मैं जस्ट आपको एग्जांपल दे रहा हूं, यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है। पता है एफआरबीएम किसी ने पढ़ा है? तो एफआरबीएम ओवरऑल क्या है कि फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी बजट मैनेजमेंट है ना, लिख लो हिंदी में क्या कहते हैं इसको, फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी बजट मैनेजमेंट को लिख लो, राजकोषीय बजट प्रबंधन, लिखो राजकोषीय बजट प्रबंधन, बजट प्रबंधन दायित्व, ठीक है।
दायित्व अधिनियम 2003। इसके तहत क्या किया गया कि हमारा जो फिस्कल डेफिशिएट था ना, हमारा जो राजकोषीय घाटा था, उसका कोई टारगेट नहीं था हमारे पास पहले, लेकिन गवर्नमेंट को बोला गया कि कहीं ना कहीं आप टारगेट सेट करिए, आप टारगेट सेट करिए, क्योंकि किसी भी देश के लिए घाटा अच्छा नहीं होता है और ज्यादा घाटा तो बिल्कुल अच्छा नहीं होता है, ठीक है। तो इन्होंने सेटअप करा, तो वर्तमान में जो है वो ही हमारे काम का है। क्यों है हमारे काम का? क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो वर्तमान में 5 पॉइंट, जो अभी लास्ट स्लाइड में आपने देखा 5.5.9 है शायद, 5.9 जो है वर्तमान में 5.9% ऑफ जीडीपी, ऑफ जीडीपी ये हमारा क्या है, फिस्कल डेफिशिएट है। लेकिन गवर्नमेंट का टारगेट क्या है? गवर्नमेंट का टारगेट है कि 2025-26 तक, कब? 2025-26 वित्त वर्ष तक इसको हमें कितना करना है, घटाकर 4.5% करना है फिस्कल डेफिशिएट को। ये हमने कोविड में रिवाइज किया था, ठीक है। दूसरा, जो भी हम पैसा उधार ले रहे हैं, जो भी हम पैसा उधार ले रहे हैं, उस पैसे उधार में हमें कोशिश करनी चाहिए कि वो हमें टोटल लायबिलिटी का 60% से ज्यादा ना हो। जो भी हम पैसा उधार ले रहे हैं वो हमारी टोटल जो जीडीपी है या उसमें ओवरऑल 60% से ज्यादा हमारी लायबिलिटी का ना हो। तो अगर आप देखोगे तो इसमें 40% किसके लिए? सेंटर गवर्नमेंट के लिए, कि सेंटर गवर्नमेंट के लिए 40% एंड 20% स्टेट के लिए है। मतलब स्टेट के पास उसकी जो <clears throat> उसका जो ओवरऑल लायबिलिटी है बोरोइंग की वो 20% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और सेंटर के पास 40% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। एक्चुअल में है कितनी? एक्चुअल में कितनी है? 57.1% तो अभी किसकी है? किसकी है? आपके सेंटर गवर्नमेंट की, ठीक है, यानी कि केंद्र सरकार की। जबकि जो स्टेट गवर्नमेंट है उसकी कितनी है? 28%। इट मींस कि जो हमारे टारगेट है उनको हम मीट नहीं कर पा रहे हैं। अब ये बात मैंने आपको बताई क्यों, क्यों क्यों बताई? क्योंकि यूपीएससी का अगर ये क्वेश्चन आप देखोगे ना, ये वाला, तो यहां पर सेकंड ऑप्शन आप देखिए, राज्य सरकारों के जीडीपी के 49% की तुलना में केंद्र सरकार के लिए जीडीपी का 21% घरेलू दायित्व है या देयता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपको बता दिया क्योंकि इन फ्यूचर Prelims में क्वेश्चन बने तो आपको यह पता रहे कि 40% टारगेट है, टोटल 60 है, लेकिन उसमें 57% है अभी सेंटर का और 28% जो टोटल लायबिलिटी है वो स्टेट की है। और टोटल हमारा टारगेट कितना है? टारगेट हमारा 60% स्टेट और सेंटर दोनों मिला के होना चाहिए, ठीक है। इसलिए क्वेश्चन मैंने यहां पर दिया आपको, ठीक। बाकी देखो फर्स्ट ऑप्शन यहां पर सही है, ठीक है, और सेकंड थर्ड ऑप्शन भी सही है, इसका जो आंसर है वो करेक्ट सी हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन का रिप्लाई दीजिए इसके बिहाफ पर, फिर मैं आपके कमेंट्स लेता हूं।
नोट डाउन कर लो, ये अपडेटेड डेटा था, ठीक है। और फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने बोला था कि इसको चार परसेंट करो 2025-26 तक, ठीक है। तो इसलिए अगर कोई किसी को नहीं पता है कि अरे सर फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने क्या बोला, तो ये वाला ऑप्शन गलत है। गलत इसलिए है क्योंकि 2025-26 तक बोला है, 2028-29 तक नहीं बोला है, इनकरेक्ट ही बताना है, ठीक है। और बाकी ये तो आपको पता ही है, ये तो सही हो ही गया क्योंकि मैंने इसको आपको बता ही दिया है। तो only one, sorry B is the, मतलब B is incorrect, only B is the answer, B is the answer. क्या आंसर हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। So B is the correct answer, B is the correct answer. क्यों? क्योंकि 60 परसेंट जो हमारा टारगेट है, <clears throat> फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने रिकमेंड किया था चार परसेंट दो हजार पच्चीस छब्बीस तक, लेकिन हमें अभी टारगेट क्या करना है ओवरऑल एफआरबीएम के तहत 4.5 परसेंट ऑफ जीडीपी करना है, 60 परसेंट करना है, 40 परसेंट स्टेट का, सॉरी सेंटर का, 20 परसेंट स्टेट का है। कितना एक्चुअल में 28 परसेंट, और इसका कितना है ओवरऑल सेंटर गवर्नमेंट का योगदान 51 पॉइंट, 57.1 परसेंट। इसलिए आपको याद रखना कि इन फ्यूचर इससे क्वेश्चन बनेगा तो आपको समस्या नहीं होनी चाहिए, आप इसको आसानी से सॉल्व कर ले जाएं। Prelims निकालने का एक तरीका यही है कि इकोनॉमी हो गई आपकी, पॉलिटी हो गई, आईआर के जो क्वेश्चन आते हैं वो हो गए किसी ऑर्गेनाइजेशन से, इसके अलावा इसके अलावा इसके अलावा आपका जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है, ज्योग्राफी, यहां आप स्कोर कर सकते हो। साइंस एंड टेक में इतनी ज्यादा आपको आ, मतलब इंस्टेबिलिटी देखने को मिलेगी, वहां आप कम स्कोर करते हो, ठीक है। इन्वायरमेंट का कुछ नहीं पता क्या पूछ ले, वहां कम स्कोर होता है, तो यहां पर आप स्कोर ज्यादा कर सकते हो। Prelims निकालने का यही एक सही फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो चलिए आपकी जो क्लास है वो यहीं पर एंड होती है। अब किसी के डाउट है तो बताइए, क्योंकि आज मैं पूरा टाइम पढ़ाने में रहा, आपके डाउट मैंने लिए नहीं। Thank you, जय। तो कोशिश कीजिए कि जो भी आप Prelims में एटलीस्ट ज्योग्राफी, पॉलिटी, कोई भी ज्योग्राफिकल लोकेशन, आईआर से रिलेटेड कोई ऑर्गेनाइजेशन हो और आपका इकोनॉमी हो, इन सबसे पॉलिटी से कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो उसमें हंड्रेड परसेंट चीजें आए। बेंगलुरु जल संकट का पीडीएफ क्यों चाहिए? सब तो उसमें लिखा है, नोट्स बनाओ बैठ के भाई, पीडीएफ पीडीएफ मत खेलो। कोई आपसे पढ़ने के बाद डाउट नहीं रहना <laughs> जब डाउट छोड़ोगे तब ना। Thank you आंचल। क्या समझ में नहीं आया? फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाला क्या नहीं समझ में आया?
हाँ हाँ बिल्कुल, ये आप ऑर्गेनाइजेशन से रिक्वेस्ट करो। <laughs> जो भी आपको दिक्कतें हैं, जो भी समस्या है, सीधा देखो, और यहां पर लिंक में सीधा ऑर्गेनाइजेशन का नंबर भी है ना, आप उनको कॉल लगाकर जो भी आपकी डिमांड्स है आप रख सकते हो उनके सामने, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजेशन से आप सीधा बात कर सकते हो। आपको नंबर भी दिया है कि for more detail you can contact now, तो आप कॉन्टेक्ट भी कर सकते हो ऑर्गेनाइजेशन को कि आपको कोई कोर्स लेना है, आपको कोई डाउट है, मेरे रिलेटेड कोई चीजें आपको बतानी है या डाउट है, तो वो आप पूछ सकते हो, ठीक है। ठीक है, ये मैं आपको और हेल्प कर सकता हूं इसमें, और क्या बताऊं। किसी का कोई डाउट है, जेन्युइन डाउट है तो बताओ। ब्लैक एंड व्हाइट कलर में दीजिए बेटा, पढ़नो, पढ़ना महत्वपूर्ण है। अरे बिल्कुल सोम सरकार आशीर्वाद, ये लड़का डेली कमेंट करता है मेरी वीडियो में। <laughs> Thank you KGS IAS Suraj Suryakant, कितनी बार लिखोगे ये बात, अब तो तुम्हारे प्रेम से भी बोर हो गया मैं। <laughs> ऐसा नहीं है बेटा, थैंक यू सो मच आपके इतने प्रेम के लिए, thank you so much. PDF Telegram पे मिलेगा। <clears throat> नहीं नहीं, अभी जा एफआरबीएम में 2015 में भी अमेंडमेंट हुए थे, चेंजेस होते रहते हैं, कोविड में अमेंड फिर चेंजेस हुए थे कि अब टारगेट बदलता रहता है, बाकी पढ़ लेना एफआरबीएम को। आपका कंप्लेन करना है गुरुजी, बिल्कुल कीजिए। क्या कंप्लेन है पन्नू कुमार, बताइए। <laughs> क्या कंप्लेन है आपकी, क्या कंप्लेन आपको करनी है? <clears throat> टेलीग्राम का लिंक मोर में जाओगे ना तो वहां पे नीचे लिखा हुआ है। अरे नहीं वर्षा मेहता, ऐसा बात नहीं है बेटा, सब याद है। पन्नू ने बताया नहीं कि क्या कंप्लेन करनी। हाँ कर दो, कोई इशू नहीं है। मंतेश कह रहे हैं कि अगर आप पटना आए तो बताइएगा, बिल्कुल बताएंगे, है ना, नहीं आए तो आप याद कर लेना हमें। तो ओपन मार्केट ऑपरेशन में कुछ नहीं होता महाकाल जी, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का आरबीआई क्या करती है, बेचना और खरीदना शुरू करती है, ठीक है। ये कंप्लेन है तो अच्छी कंप्लेन है, ऐसी पॉजिटिव कंप्लेन डेली बेसिस पे कर सकते हो, ठीक है। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल मिलेंगे आपसे पटना आके, बिल्कुल। मैंने कहा ना, अगर आपको कोई डाउट है किसी भी रिगार्डिंग का, कोर्स के रिगार्डिंग हो, मेरे से, मेरे से रिगार्डिंग हो, तो यहां पर नंबर दिया जाता है, तो नंबर पे आप कॉल करके बोल सकते हो ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है। बाकी क्लासेस नॉर्मली चली रही हैं, ठीक है। चलिए, thank you so much guys, आ, मिलते हैं कल के सेशन में। बहुत अच्छा लगा आपके साथ बात करके। चलिए, थैंक यू।